के आज है के अज़न दूए है अज़ आज आज में आज आज अज बात करने वाले एक ऐसे वाईटी प्रीदिंग सप्लिमेंट के बारे में जो मतलब इतना पॉप्यूलर है कोई gym join करता है या कोई gym बहुत टाइम से कर रहा है कोई भी लेबल का bodybuilder है वो इस supplement को consume करना पसंद करता है क्योंकि रीज़न ही ऐसा है एकदम से ऐसा लगता है कि मतलब explosive energy आपको मिल रही है इसको consume करके तो आप समझ गये होगे मैं बात करूँ प्री वर्काउट supplement के बारे में बीते तीन चार सालों मैंने देखा है कि प्री वर्काउट supplement के trend जो है इंडियन फिटनेस में बहुत ही उपर गिया है पर अगर हम बात करें प्री वर्काउट supplement की तो क्या ये safe है इसके ingredients क्या होते है उसका side effect क्या है सारी चीज़ा इस वीडियो में कबर गर हुआ तो सबसे पहले शुरू करते हैं इस topic से कि क्या करता है प्री वर्काउट supplement actually तो guys देखो आप office जा रहे हो, college student हो तो हमारा जो daily routine होता है उसके बाद हम इतना ठक जाते है कि जब हम gym जाने के बारे में सोचते है तो वो वाली feeling नहीं आती जो starting में आती थी और यार जब आप शुरू शुरू जब हम gym join करते तो कैसा लगता है दोस्त को phone करें भाई बाई बाई ले कि आजा यार gym चल रहे है चाहे बारिश हो आंदी हो तुफान हो gym जाना है तो जाना है पर एक साल बाद चीज़े बदल जाती है उसके बाद क्या होता है हम सो के उठते है माइंड में आता है यार जिम जाना पड़ेगा ये वाली feeling आ गई तो कहीं नहीं समझ लो कि आप अपने टार्गिट से अपने गोल से कहीं नहीं पीछे जा चुके हो समझ रहे हो फिर वहाँ पर एक option आ था हमारे पास कि यार एनर्जी ना मतलब उस लेवल की नहीं लगड़ी तो क्या करें प्री वर्काउट supplement ले ले लेते है अब प्री वर्काउट supplement में कुछ ऐसे supplements है जैसे की पता ही होगा सबसे popular पर गया यह safe है अब इसके बारे में तो मैं आज बात नहीं करूँगा वो अगली वीडियो में करूँगा देखो में पास और मॉस्स सारे प्री वर्काउट supplement है देखो यह psychotic हो गया pump energizer यह चाहिए लाब्स का गवेक्ट है यह शायादी की बहुत कम लोगे पास होता है क्योंकि इसका लेवल पोहात उक्वर है फिर HFN का pump up यह देखो यह MO explode तो बेसिकली आज मैं आपको एक बात बता रहता हूँ जो लोग मुझे नहीं जानते यूट्यूब पे तो यार The Review King मुझे नाम दिया है लोगोंने और मेरा एक काम यह भी मैं supplements review करता हूँ उसका पंड़ा क्या होता है supplements review करने का मतलब की मान लो अब बता देता हूँ वो कोई protein supplement है ठीक है उसमें 60 serving है और वो 6000 रुपे का है example दे रहो दूसरा protein supplement है उसमें भी 60 serving है पर वो 8000 का है तो क्या difference है mixability का difference है taste का difference है protein ratio का difference है content का difference है क्योंकि protein supplement आज के डेट में सिर्फ protein supplement नहीं होता हूँ उसमें कुछ न कुछ added होते है जैसे कोई LR9 डाल देता है उसके साथ कोई जो भी essential amino acids होते है इस तरीके से configure गिया रहाता आप समझ सकते हो तो हम बात कर रहे हैं प्री वर्गाउट supplement की बारे में तो गईस मैं ये recommend करूँगा देखो प्री वर्गाउट supplement के जो basic ingredients होते है की ingredients होते है caffeine होता है, taurine होता है, beta-alanine होता है और सबका अपना-पना role है अगर मैं थोड़ी सी बात करूँ क्या role है तो caffeine जो ATP release है उसको बढ़ाता है taurine basically जो आपका mind muscle connection है उसको develop करता है fatigue कम करता है beta-alanine का भी यही का मैं अर्मोस्ट थोड़ा 19-20 होता है ingredient पर आप कैसे चुने सही pre-workout supplement अपने रिये तो मैं आपको बताता हूँ जैसा आपका goal होता है क्योंकि कई लोगों को यही नहीं पता होता कि pre-workout supplement एक category है pre-workout एक category है अगर आपका goal है mass gaining तो उसके लिए अलग pre-workout supplement चलेगा आपको lean करना है फिजिक उसके लिए अलग pre-workout supplement fat loss पर अलग pre-workout supplement पर यह चीज़े शायद अभी तक इतना जादा कोई detail में नहीं बताता है तो बात यह है कि pre-workout supplement ले सकते हैं तो देखो FDA के तरफ से इस पर green signal है मतलब ऐसा कोई unapproved चीज़ नहीं है बट मैं यह recommend करूँ है प्री-workout का भी आप cycle चलाओ समझते हो जब low on energy feel करें उसी दिन लो यह कोई essential चीज़ नहीं है कि daily daily आप body में डालो और कुछ इसका advantage हो यह protein नहीं है क्योंकि मैंने देखा अच्छी हो जाती है कि जब वो आप लोगे तभी वो चीज़े secret होगी ले में लाग्वेंज में अगर हम बात करें तो और तभी आप workout को अच्छे दरीगे से drive कर पाऊगे तो अगर आप अच्छी diet रखते हो sleep अच्छी रखते हो तो obviously आपका testosterone level balance रहेगा ऐसा नहीं होगा कि आप सो के उठे तो low on energy feel कर होगे और खास करके जो ऐसे बंदे हैं जो मतलब office नहीं जा रहे हैं कि नॉर्मल रूटीन है तुम्हें तो लेने की जरुवत ही नहीं है मैं सच बताऊं तो honestly बताऊं तो हाँ अगर कोई बहुत ही अच्छे लिएवल का goal set किया आपने की आपको Mr. Physique खिलना है या कुछ ऐसा stage पर उदरना है तो आपके हिसाब से फिर आप और उसमें ही मैंने बोले कि choice बहुत ही सोच समझ करना पड़ेगा चूज करना पड़ेगा आपको protein supplement मैं अगर यह बात करूँ यह pump up जो है इसमें बीटा एलनाइन का रेशियो जादा है ठीक है तो इसका रोल अलग हो जाएगा पर अगर मैं बात करूँ NO explode में तो इसमें nitrogen oxide जो है जो basically pump create करता है बोड़ी में जाके इसका रेशियो अलग है तो अभी मैं सोच रहा हूँ कि मैं अलग-अलग supplements भी review करने शुरू करूँ अईसी channel पर अभी मुझे एक बात बतावा इस वीडियो के नीचे comment में यह बता दो कि कौन से supplement का आपको review चाहिए जैसे protein supplement, protein isolate, pre-workout, al-arginine, जो भी जिसका भी आपको review चाहिए आप अगर उसको discontinue करते हो बहुत जादा फरक नहीं पड़ेगा आप natural diet अच्छी रखो, sleep अच्छी रखो तो उसकी जरूवत नहीं है उसका side effect कहीं नहीं होता है क्योंकि अगर आपने body को 3-4 सानों से आदत लगा दिया है कि pre-workout supplement लेके वर्काउट करोगे जाओ रहे होंगे pre-workout supplement को लेके कहीं नहीं clear हुए एक बार मैं फिर से उसी पर आपको focus करवाता हूँ कि pre-workout supplement एक category है जो काम एनों explode करेगा वो काम जरूरी नहीं कि hide करके दे देगा आपको समझ रहे हो हर pre-workout supplement का अलग फंडा होता है so guys smartly चुने अपने supplements को अपने goal के हिजाब से चुने कहने का मतलब यह है ठीक है pre-workout supplement basically एक तरीके से देखा है मेरे तरफ से तो green signal है क्योंकि उसमें कोई ऐसा ingredient या ऐसा content नहीं है जो FDS अप्रूब में है सारी चीज़े ऐसी है हाँ एक चीज़ बहुत ही जादा important अब यह pre-workout supplement है पता होगा आपको इसका अगर हम इंग्रीडियेंट देख देना तो पीछे लिखा होता है psychotic blend 4459 mg यहाँ पे यह देखो blend that means कि इसने यह disclose नहीं किया है कि इसने caffeine कितना यूज किया इसने taurine कितना यूज किया betal anine कितना यूज किया तो हो सकता है कि आपके body type के हिसाब से यह चीज़े suit ना करें क्योंकि इसने ratio disclose नहीं किया तो यह बहुत important है गाई समझ रहे हो मैं क्या करने वालों मैं आपको सीधा सीधा बतायता हूँ जितने भी supplements हैं आता नहीं है आपको ही पता है तो कहां से तो मैं क्या करूंगा आप जैसे एक example में देता हूँ यह मत सोचना है कि यह paid promotion है बाहर की company मुझे पैसे नहीं देगी अभी promotion के लिए pump energizer है ठीक है यह pre-workout supplement मेरे tried and tested है बहुत अच्छा result है और इसका cost अगर आप देगोगे तो 17-18 रुपय मिल रहाता है तो अब यह हम क्यों ना consume करें क्यों कि और हमें पता ही नहीं है इसके बारे में कि यह pre-workout supplement exist भी करता है कई लोगों पन नहीं पता है तो हम सीधा फिर 2-3,000 रुपय लगाते so basically मैं यही करने वाला हूँ अपने चैनल पर जो भी आपको supplement आपके माहिड में चाहँ रहोगी उससे related review चाहिए आप comment में बता तो मैं कोशिश करूँगा जितना जल्दी हो सके review लेटी आओंगा alright guys thank you so much keep supporting bye